आज हम कक्षा 10 के पहले अध्याय वैदिक गणित का अध्ययन जारी रखते हुए वैदिक विधि द्वारा घनफल ज्ञात करने के बारे में अध्ययन करेंगे। वैदिक विधि से घनफल ज्ञात करने के लिए आधार विधि और उपाधार विधि दोनों ही उपयोग में ली जाती है। आधार विधि का उपयोग उस समय किया जाएगा जब जिस संख्या घन ज्ञात करना हो वो आधार के आसपास हो। जैसे प्रश्न संख्या आठ के अंदर हमें पंद्रह का घनफल ज्ञात करना है तो पंद्रह जो है इसका आधार हो जाएगा दस और पंद्रह आधार दस के आसपास ही है, इसलिए यहाँ पर आधार विधि का उपयोग किया जाएगा। आधार विधि के अंदर घनफल ज्ञात करने का सूत्र होता है संख्या प्लस दो इंटू विचलन, ये प्रथम खंड हो जाएगा, संख्या प्लस दो इंटू विचलन। दूसरे खंड के अंदर तीन इंटू विचलन का वर्ग और तीसरे खंड के अंदर विचलन का घन करना है। इन तीन खंडों को हल करने से हमें घन प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले संख्या दे रखी है हमें पंद्रह, पंद्रह के अनुसार इसका आधार हो जाएगा दस। विचलन निकालने के लिए इस संख्या में से आधार को घटा देंगे। पंद्रह में से दस घटाने पर पाँच प्राप्त होगा, जो इस संख्या का विचलन है। अब हमें पंद्रह का घन ज्ञात करना है, तो सबसे पहले हम लिखेंगे संख्या प्लस दो इंटू विचलन। तो संख्या है पंद्रह प्लस दो इंटू विचलन यानी दो इंटू पाँच हो जाएगा, ये प्रथम खंड। दूसरे खंड के अंदर तीन इंटू विचलन का वर्ग यानी तीन इंटू पाँच का वर्ग हो जाएगा और तीसरे खंड में विचलन का घन करना है तो पाँच का घन कर देंगे। प्रथम खंड को हल करने पर इसका मान आया पच्चीस, दूसरे खंड को हल करने पर इसका मान आया पचहत्तर और तीसरे खंड को हल करने पर इसका मान आया एक सौ पच्चीस। अब चूंकि आधार के अंदर एक ही शून्य है इसलिए हम प्रत्येक खंड के अंदर केवल इकाई का अंक ही रखेंगे, बाकी जो आगे के अंक है वो भी अगले खंड में जुड़ जाएंगे। जैसे यहाँ पे 125 है तो यहाँ से सिर्फ पाँच को ही लिया जाएगा, आगे जो 12 है वो अगले खंड में जुड़ जाएगा। तो जब ये 12 इस पिचहत्तर में जुड़ेगा तो ये बन जाएगा सत्यासी। सत्यासी में से भी सिर्फ इकाई का अंक सात ही काम में लेंगे, आगे जो आठ है वो आगे 25 में जुड़ जाएगा। तो यहाँ से अंतिम खंड में से सिर्फ पाँच आएगा, बीच वाले खंड में जो सत्यासी हो रहे हैं वहाँ से सिर्फ सात का प्रयोग किया जाएगा और ये जो आगे आठ है ये पच्चीस में जुड़ जाएगा तो बन जाएगा तैंतीस। तो इस प्रकार हमें पंद्रह का घन तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद आते हैं उपाधार विधि से। जब संख्या जिसका घनफल ज्ञात करना हो वो आधार के आसपास नहीं हो, आधार के किसी गुणांक के आसपास हो, जैसे यहाँ पर है प्रश्न संख्या दस के अंदर बत्तीस का घन ज्ञात करना है और इसके अनुसार ये किसी भी आधार के आसपास नहीं है, लेकिन ये तीस के आधार आसपास है, तो तीस जो है वो आधार दस का गुणांक है, तो 30 के आसपास होने की वजह से इसमें उपाधार विधि का उपयोग किया जाएगा। 30 के अनुसार यानी तीन इंटू दस आधार हो जाएगा 10 और उपाधार हो जाएगा 3। तो उपाधार विधि को उपयोग जब करेंगे तो इसके अंदर सूत्र बनेगा, पहले खंड के अंदर उपाधार का वर्ग और साथ में संख्या प्लस दो इंटू विचलन, दूसरे खंड के अंदर उपाधार इंटू तीन इंटू विचलन का वर्ग और अंतिम खंड में विचलन का घन हो जाएगा। संख्या 32 के अनुसार आधार 10 है और उपाधार तीन, तीन दाई तीस पूरा हो जाएगा और विचलन निकालने के लिए इस 32 में से इसको 30 को घटा दिया जाएगा तो विचलन बनेगा 2। अब आते हैं इसके हल पे। हमें करना है 32 का घन। तो पहले खंड के अंदर इस उपाधार का वर्ग प्लस संख्या प्लस दो इंटू विचलन ये कर दिया गया है। दूसरे खंड के अंदर उपाधार इंटू तीन इंटू विचलन का वर्ग यानी दो का वर्ग कर दिया गया है और अंतिम खंड में विचलन का घन यानी दो का घन कर दिया गया है। अब इन तीनों ही खंडों को हल कर लेते हैं। तो पहले खंड में तीन का वर्ग आ गया नौ और इस ब्रैकेट को हल करने पे आ गया छत्तीस और इस मध्य खंड का हल भी आ रहा है छत्तीस और अंतिम खंड में दो का घन हो गया आठ। इन सबको हल कर देंगे तो पहले खंड में आया तीन सौ चौबीस, दूसरे का छत्तीस और तीसरे में आठ। अब चूंकि इस संख्या का आधार भी दस है तो प्रत्येक खंड में सिर्फ इकाई का अंक रहेगा, तो यहाँ आठ का आठ ही रहेगा, लेकिन मध्य खंड में छत्तीस में से सिर्फ छः का उपयोग करेंगे, आगे जो तीन है वो सबसे आगे वाले खंड में जुड़ जाएंगे। तो यहाँ आठ आ जाएगा, ये छः का छः वापस लिख देंगे और तीन आगे तीन सौ चौबीस में जुड़ जाएगा तो बन जाएगा तीन सौ सत्ताईस। इस प्रकार बत्तीस का घन बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ हमें प्राप्त हो जाएगा। उसके बाद हम आते हैं ध्वजांक विधि द्वारा किसी संख्या का भाग किस प्रकार दिया जाता है। तो ध्वजांक विधि से भाग देने के लिए हमें सबसे पहले जो भाजक है उसको दो खंडों में तोड़ना पड़ेगा, जिनमें से एक होगा मुख्यांक, दूसरा होगा ध्वजांक। जैसे हमें यहाँ पर प्रश्न संख्या 12 के अंदर भाजक दे रखा है 112, 112 को हमने 11 और 2 में तोड़ दिया, तो ये 11 हो गया मुख्यांक और 2 हो गया ध्वजांक। अब इसको 1 और 12 भी लिख सकते थे, लेकिन हमें अंतर कम से कम रखना है, इसलिए हमने लिख दिया 11 और 2। अब जितने ध्वजांक के अंदर अंक रहेंगे उतने ही अंक तीसरे खंड में भी रहेंगे। यहाँ ध्वजांक में सिर्फ एक ही अंक है, तो ये जो हमारा भाज्य है 4532, इसमें से इकाई का अंक सिर्फ 2 जो है वो तीसरे खंड में आएगा, बाकी आगे जो चार सौ तिरपन है वो मध्य खंड में लिखे जाएंगे। अब हम भाग की प्रक्रिया को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर 4 में 11 का भाग देते हैं, चार में ग्यारह का भाग जाएगा नहीं तो देते हैं पैंतालीस में। पैंतालीस में ग्यारह का भाग दिया जाएगा तो पैंतालीस में ग्यारह का भाग देने पर भागफल प्राप्त हुआ चार और शेषफल प्राप्त होता है एक। भागफल को यहाँ पे मध्य खंड में नीचे लिख दिया जाएगा और शेषफल को इस 45 के ठीक नीचे और तीन से ठीक पहले यानी इनके बीच में लिख दिया जाएगा। इस प्रकार हमें ये एक और तीन तेरह जो है वो नया भाज्य प्राप्त होगा। नया भाज्य प्राप्त हो गया तेरह। नए भाज्य से हमें हमेशा संशोधित भाज्य निकालना है और संशोधित भाज्य निकालने के लिए इस नए भाज्य में से इस चार को दो से गुणा करके यानी भागफल को ध्वजांक से गुणा करके घटा देंगे तो चार दूनी हो गया आठ, तेरह में से आठ को घटा देंगे बचेगा पाँच। अब वही प्रक्रिया हम पुनः दोहराएंगे। पाँच में फिर से ग्यारह का भाग दिया जाएगा यानी मुख्यांक को काम लेना है भाग देने के लिए और ध्वजांक को काम लेना है गुणा करने के लिए। तो पाँच में जब ग्यारह का भाग दिया जाएगा तो भागफल प्राप्त होता है जीरो, क्योंकि इसमें पाँच में ग्यारह का भाग जाएगा नहीं, तो शेषफल बच जाएगा पाँच। तो हमने फिर से भागफल यहाँ पे बीच में लिख दिया जीरो और शेषफल जो पाँच है वो आगे लिख दिया दो के नीचे। तो इस प्रकार हमें अंतिम जो भागफल प्राप्त हो रहा है, अंतिम जो संख्या प्राप्त हो रही है वो हो रहा है बावन। चूँकि अब तीसरा खंड पूरा होने जा रहा है तो ये जो बावन है इसमें से हम अंतिम शेषफल निकालेंगे। तो बावन में से अंतिम शेषफल किस प्रकार निकालेंगे, वही पुराना वाला तरीका, जीरो से दो को गुणा करके जो हमारा भागफल आया था उससे ध्वजांक को गुणा कर देंगे। तो जीरो को दो से गुणा करने से जीरो ही आता है, वो इसमें से घटा दिया जाएगा। तो बावन में से जीरो घटाने पर पुनः बावन प्राप्त हो जाएगा। ये हमारा अंतिम शेषफल रहेगा। हमें ये जो है पुराने वाले तरीके से जिस प्रकार हम भाग देते थे उससे जांच भी कर लेनी है कि कहीं हमारा उत्तर गलत तो नहीं आ रहा है। उसके बाद हम आते हैं सूत्र परावर्तीय विधि से भाग देने पर। सूत्र परावर्तीय कुछ हद तक सूत्र निखिलम पर ही आधारित है। जिस प्रकार निखिलम विधि में आधार और विचलन होते थे उसी प्रकार इसमें भी आधार और विचलन होंगे, लेकिन यहाँ पर विचलन का चिन्ह बदलने पर हमें परावर्तीय प्राप्त होगा। जैसे प्रश्नावली के प्रश्न संख्या 16 के अंदर हमें एक हज़ार एक सौ चौपन में 103 का भाग देना है, तो 103 के अनुसार इसका आधार हो जाएगा 100 और 103 में से आधार को घटा देंगे यानी 103 में से 100 घटाने पर विचलन प्राप्त हो जाएगा जीरो तीन और विचलन जीरो तीन आ रहा है प्लस का, तो इसका परावर्ती हो जाएगा माइनस का जीरो तीन। यानी इस तीन के ऊपर जो ये बार लगा हुआ है, ये जो रेखांकित खींचे हुए है ना, इसका मतलब ये किसका हो गया, माइनस का हो गया है। अब ये परावर्ती बन चुका है। अब वही चूंकि आधार कितना है 100, आधार 100 के अनुसार तीसरे खंड के अंदर दो अंक रहेंगे, यानी ये जो ग्यारह सौ चौपन है ना, इसका चौपन जो है पीछे वाले दो अंक ये तीसरे खंड में आएंगे, बाकी जो ग्यारह बच गया वो मध्य खंड में आ जाएगा। अब उसी तरीके से अब एक जो है उसको नीचे लिख देंगे, निखिलम विधि में इसको विचलन से गुणा किया जाता था, लेकिन यहाँ पर परावर्तीय से गुणा करेंगे। एक को जीरो तीन से गुणा करेंगे तो ये जीरो तीन माइनस का आ जाएगा। अब फिर से वही एक का एक लिख दिया जाएगा, इसको भी इस जीरो तीन से गुणा किया जाएगा तो जीरो तीन ही आएगा। अब हम अंतिम अंक तक पहुंच चुके हैं। चार में से तीन घट जाएगा तो बचेगा एक, और पाँच में से तीन घट जाएगा तो बचेगा दो। इस प्रकार मध्य खंड में हमें भागफल प्राप्त हो गया ग्यारह और अंतिम खंड में शेषफल प्राप्त हो गया इक्कीस। इस प्रकार ये हमारा भाग प्रक्रिया संपन्न हो गई। इसी प्रकार प्रश्न संख्या अठारह के अंदर जहां हमें एक हज़ार चार सौ बत्तीस में अठासी का भाग देना है। अब अठासी के अनुसार भी इसका आधार सौ ही है, लेकिन आधार और इससे विचलन निकालेंगे तो अठासी में सौ घटाने पर जो विचलन आ रहा है वो माइनस का बारह आएगा। क्योंकि विचलन माइनस में आ रहा है तो परावर्तीय प्लस का बारह हो जाएगा। अब वही तरीका वापस, चूंकि आधार सौ है तो भाज्य का ये जो अंतिम दो अंक है बत्तीस, ये तीसरे खंड में और आगे वाला चौदह मध्य खंड में लिख दिया जाएगा। अब प्रक्रिया को दोहराते हैं, एक को वापस नीचे लिख देंगे और एक का गुणा परावर्तीय बारह से करेंगे तो ये बारह ही आएगा, तो हमने बारह लिख दिया। अब ये चार और एक हो गए पाँच, तो पाँच को भी हमने नीचे लिख दिया। पाँच को जब बारह से गुणा किया तो आया साठ, साठ को हमने यहाँ लिख दिया। अब अंतिम अंक तक पहुँच चुके हैं तो दो और जीरो हो गए दो, तीन दो पाँच और पाँच और छः ग्यारह, एक सौ बारह। शेषफल एक सौ बारह आ रहा है, लेकिन भाजक अठासी है और शेषफल कभी भी भाजक से अधिक हो नहीं सकता। जब भी ऐसा होगा हम शेषफल में से भाजक को घटा देंगे, तो हमने एक सौ बारह में से अठासी को घटा दिया है और जितनी बार ये घटाएंगे उतनी बार शेषफल के अंदर एक जोड़ दिया जाएगा। तो एक सौ बारह में से अठासी घटाया चौबीस आया और पंद्रह के अंदर एक जोड़ने से कितना हो गया सोलह। अब ये चौबीस जो है हमारे भाजक अठासी से छोटा प्राप्त हो चुका है, इसलिए अब ये हमारा भागफल संपन्न हो गया। इस प्रकार हमें भागफल सोलह और शेषफल चौबीस प्राप्त हो चुका है।